हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, त्रिकोणमिति का जो प्रश्नावली नंबर आठ ए है, इसका पूरा यहाँ पे हल देख रहे हैं। फ्रेंड्स, आप सभी के लिए अति लघु उत्तरीय प्रश्न का जो बेसिक कंसेप्ट है और एक से लेकर जितने भी सवाल हैं, इसका एक वीडियो प्रॉपर अपलोड कर दिया गया है। यदि अभी तक आप उस वीडियो को नहीं देखे हैं तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक दे देंगे, उसको जाके आप ज़रूर देख लीजिएगा। फ्रेंड्स, जो आज प्रश्न हल करने वाले हैं, लघु उत्तरीय प्रश्न हल करेंगे, जिसमें हम सातवें प्रश्न से हल करना स्टार्ट करेंगे। फ्रेंड्स, आप सभी को ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, जिससे यदि हम कोई भी नई वीडियो अपलोड करते हैं तो उसका लिंक आपको मिल सके। तो फ्रेंड्स, चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स देखिए, आपके सामने ये जो सवाल है लघु उत्तरीय प्रश्न, देखिए इसमें क्या करना है आप सभी को कि निम्नलिखित में से प्रत्येक में तीन त्रिकोणमितीय अनुपातों में से एक दिया है, ठीक है, अन्य दो अनुपातों को ज्ञात कीजिए। आपका सातवां नंबर का सवाल है कि साइन ए बराबर एक बटा के ग्यारह। देखिए फ्रेंड्स, इस सवाल को आप कैसे हल करेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, ये जो सातवां नंबर का सवाल है, देखिए यहाँ पे आपका सातवां नंबर का सवाल इस प्रकार सात नंबर डालिएगा और क्या लिखा है, साइन ए लिखा है। यहाँ पे लिखिएगा साइन ए, साइन ए बराबर कितना है आपका एक बटा के ग्यारह, ठीक है। देखिए अब इस सवाल को आप लगाएंगे कैसे। देखिए साइन ए बराबर फार्मूला क्या होता है फ्रेंड्स, तो आप बताइए। तो देखिए साइन ए बराबर सभी फार्मूला आपको कल स्पष्ट रूप से बता दिए था, आपको याद भी हो गया होगा। देखिए साइन ए बराबर जो फार्मूला होता है लंब बटा के कर्ण होता है। क्या होता है, लंब बटा के कर्ण होता है। अभी तक फार्मूला फ्रेंड्स आपको नहीं याद हुआ होगा तो आप जो part 1 है उसको आप जरूर देखिएगा, ठीक है। देखिए यहाँ पे एक बटा के ग्यारह है, यहाँ से जब देखेंगे फ्रेंड्स तो लंब का मान कितना है, देखिए लंब का मान ये है और कर्ण का मान कितना है ये है। यहाँ पे आपका लंब आया एक और कर्ण कितना आया आपका, कर्ण आ गया आपका ग्यारह, ठीक है। देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे आपको दो भुजा पता है, आपको तीन भुजा त्रिकोणमितीय अनुपात ज्ञात करने के लिए तीन भुजा पता होना चाहिए। अब तीन भुजा, तीसरी भुजा ज्ञात करने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा कि पाइथागोरस प्रमेय लगाना पड़ेगा। तो यहाँ पे लिखेंगे पाइथागोरस, पाइथागोरस प्रमेय से, ठीक है। अब देखिए फ्रेंड्स पाइथागोरस प्रमेय आपका है क्या, आपको पता होगा कि पाइथागोरस प्रमेय जो होता है कर्ण का स्क्वायर बराबर आधार का स्क्वायर प्लस लंब का स्क्वायर, ये पाइथागोरस प्रमेय होता है। इस प्रमेय का प्रयोग बहुत ज़्यादा होता है, ठीक है। देखिए कर्ण का मान कितना है, ग्यारह, ग्यारह की स्क्वायर कर लीजिए बराबर आधार क्या है ज्ञात करना है आपको, तो यहाँ पे लिखेंगे आधार का स्क्वायर प्लस लंब कितना है, लंब का मान एक है तो एक का स्क्वायर कर लीजिए। देखिए ग्यारह की स्क्वायर करेंगे तो ग्यारह की स्क्वायर कितना होता है, एक सौ इक्कीस होता है। यहाँ पे कितना होगा, आधार का स्क्वायर होगा प्लस एक का स्क्वायर कितना होगा, एक होगा। अब एक को पक्षांतर कर लीजिए, देखिए एक सौ इक्कीस, ठीक है, माइनस एक को इधर लाएंगे तो एक हो जाएगा, यहाँ पे आधार का स्क्वायर होगा, क्या होगा, आधार का स्क्वायर। एक सौ इक्कीस में से एक घटाएंगे कितना होगा, एक सौ बीस हो जाएगा, बराबर आधार का स्क्वायर होगा, ठीक है। अब देखिए फ्रेंड्स यहाँ से स्क्वायर हटाने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, तो आप यहाँ पे लिखेंगे कि दोनों पक्षों का करणी लेने पर, क्या लिखेंगे, दोनों पक्षों करणी लेने पर, ठीक है, लेने पर। देखिए फ्रेंड्स जब करणी लेंगे तो कैसे लिखेंगे इसे, इसे लिखेंगे करणी में एक सौ बीस बराबर, यहाँ लिखिएगा आधार का स्क्वायर, इतना लिख लेंगे। और इसको क्या करेंगे आप करणी में इस तरह कर लीजिएगा, इसलिए कि लिए हैं दोनों पक्षों का करणी। अब देखिए फ्रेंड्स आप क्या करेंगे, यहाँ पे 120 है तो इसका आप क्या पहले जो एलसीएम निकालते, एलसीएम निकाल, देखिए आप कैसे बताइए, यहीं पे बता देते, समझा देते हैं आपको सवाल में। 120 का करें, देखिए दो छः का बारह, दो तीन छः तीस हो जाएगा, पंद्रह बार में कटेगा, और ये तीन पाँच छः पंद्रह और पाँच के पाँच। देखिए फ्रेंड्स जिसका जोड़ा बनता है उसको बाहर निकाल लेते हैं। देखिए ये वर्गमूल निकाल दो का निकाल लेते हैं, यहाँ पे दो हो जाएगा, और करड़ी में जिसका नहीं हो देखिए पाँच ते पंद्रह, पंद्रह दूना के तीस, तीस का नहीं बना तो ये तीस हो जाएगा, दो करोड़ में तीस होगा इसका मान। और यहाँ से आधार का स्क्वायर करेंगे तो क्या हो जाएगा, सिर्फ यहाँ से करड़ी हट जाता है, यहाँ पे क्या हो जाएगा आपका आधार हो जाएगा। यानी आधार का मान कितना आया आपका, जब आधार का मान देखें फ्रेंड्स दो करड़ी में तीस आएगा, कितना आएगा, दो करड़ी में तीस आ गया। देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे आपको आधार पता चल गया, और यहाँ पे सवाल में देखिए कि लंब पता है और कर्ण पता हो गया, ठीक है, तीन भुजा पता हो गया। अब देखिए फ्रेंड्स आपको सवाल में पूछ क्या रहा है, सवाल में पूछ रहा है कि तीन त्रिकोणमितीय अनुपात में से एक दिया है तो दो ज्ञात करना है। दो ज्ञात करने का मतलब हुआ कि कास थीटा का मान और टेन थीटा का मान पूछ रहा है। तो यहाँ पे लिखिए आप, देखिए यहाँ पे जब लिखेंगे तो आपको साइन तो पता चल गया है। अब यहाँ पे लिखेंगे कास ए ठीक है, और किसका मान ज्ञात करना है, टेन ए का ज्ञात करना है, किसका, टेन ए का। अब चलिए कास ए का फार्मूला आपको याद होगा कि आधार बटा क्या हो जाता है आपका, आधार अपान कर्ण होता है। क्या होता है फ्रेंड्स, आधार अपान कर्ण। आधार कितना है, देखिए आधार आया दो करड़ी में तीस अपान कर्ण का मान कितना है, देखिए फ्रेंड्स आप कर्ण देख एक बार देख लीजिए, कर्ण का मान कितना ग्यारह है, यहाँ पे कितना लिखेंगे ग्यारह लिख लेंगे, ठीक है। और यह जो आपका आ रहा है क्या आ रहा है, आंसर हो गया, क्या हो गया आपका आंसर हो गया, <clears throat> सॉरी। टेन ए बराबर क्या होता है आपका फार्मूला, लंब बटा के आधार होता है, लंब बटा के आधार, ठीक है। लंब कितना है आपका, तो लंब आपका एक है और आधार कितना है दो कड़ी में तीस, यहाँ पे लिखेंगे दो कड़ी में तीस, यही क्या हो जाएगा आपका आंसर हो जाएगा। तो देखिए कितना सिंपल इस तरह लगाना, ठीक है। इसी प्रकार सब सवालों को लगाना है आपको। अब चलिए अगले सवाल को देखते हैं। देखिए फ्रेंड्स आठवां नंबर का सवाल है कि कास बी बराबर बारह बटा के तेरह। अभी इस सवाल को हल करना है। देखिए वही सवाल है कि इसमें से एक अनुपात दिया है तो अन्य दो अनुपात आपको ज्ञात करना है। देखिए इस सवाल को कैसे हल करेंगे। आठवां नंबर का सवाल है तो यहाँ पे लिखिए आठ, ठीक है। देखिए जैसे बता रहे हैं फ्रेंड्स, आप एक दो बार बस सिर्फ प्रैक्टिस कर लीजिए, पूरा यहाँ पे मैथ आपको कंप्लीट हल करके बताएंगे फ्रेंड्स। देखिए क्या दिया है आपका, यहाँ पे दिया है कास बी, यहाँ पे लिखिए कास बी, और कास बी बराबर कितना है बारह बटा के तेरह, यहाँ लिख लीजिए बारह बटा के तेरह। अब फ्रेंड्स देखिए आपको क्या करना, अब कास बी का फार्मूला बस पता होना चाहिए। देखिए कास का फार्मूला बताए थे, अभी लिखे भी थे। कास का फार्मूला क्या होता है, आधार अपान कर्ण होता है। क्या होता है, आधार अपान कर्ण। तो इससे देखेंगे तो आपका क्या हुआ, आधार अपान कर्ण, और इसका मान कास बी का कितना दिया है, बारह बटा के तेरह दिया है, ठीक है। यहाँ से आपका देखिए फ्रेंड्स, यहाँ से आपका आधार कितना हो जाए, आधार आपका हुआ बारह, तो यहाँ पे लिखिए आधार, आधार जो आपका हुआ बारह हुआ, और कर्ण कितना हुआ फ्रेंड्स, देखिए कर्ण हो गया आपका तेरह। इतना लिखने के बाद देखिए जब भी आपको अनुपात ज्ञात करना है तो हमेशा पाइथागोरस प्रमेय लगा के तीसरी भुजा ज्ञात करना पड़ेगा, इसलिए तीन भुजा आपको पता होना चाहिए। देखिए तीसरी भुजा ज्ञात करने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, पाइथागोरस प्रमेय लगाना पड़ेगा। तो चलिए यहाँ से लगाते हैं पाइथागोरस प्रमेय और हल करते हैं। पाइथागोरस, ठीक है, प्रमेय, ठीक है, पाइथागोरस प्रमेय लिखेंगे। यहाँ फार्मूला क्या होता है, फार्मूला लिखेंगे कर्ण का स्क्वायर बराबर आधार का स्क्वायर प्लस लंब का स्क्वायर, ठीक है। अब यहाँ पे मान रख के हल कीजिए। जब फ्रेंड्स यहाँ पे मान रखेंगे, कर्ण का मान कितना दिया है तेरह, यानी कि तेरह का स्क्वायर करेंगे बराबर आधार कितना है बारह, बारह का स्क्वायर कर लेंगे प्लस लंब, यहीं पे आपको लंब ज्ञात करना है, लंब का स्क्वायर कर लीजिए, ठीक है। देखिए थोड़ा सा इधर देख लीजिए, तेरह का स्क्वायर कितना होता है, तेरह का स्क्वायर एक सौ उनहत्तर होता है और बारह का स्क्वायर कितना होता है, एक सौ चौवालीस होता है, ठीक है। यानी कि बारह गुणे बारह दो बार करेंगे तो एक सौ चौवालीस आएगा। इसी प्रकार तेरह गुणे तेरह दो बार करेंगे तो एक सौ उनहत्तर होता है, ठीक है। ये लंब का क्या हुआ, स्क्वायर हो गया। अब देखिए एक सौ उनहत्तर यहाँ पे है, एक सौ चौवालीस को पक्षांतर कीजिए, जब पक्षांतर करेंगे तो माइनस कितना हो जाएगा, एक सौ चौवालीस होगा और यहाँ पे क्या हो जाएगा, लंब का स्क्वायर होगा। अब एक सौ उनहत्तर में से एक सौ चौवालीस घटा लीजिए, जब एक सौ उनहत्तर में से एक सौ चौवालीस घटाएंगे तो कितना आएगा आपका, पच्चीस आएगा। ये होगा आपका लंब का स्क्वायर। देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे फिर स्क्वायर आ गया, तो इस स्क्वायर को हटाने के लिए क्या करेंगे, लिखेंगे दोनों पक्षों का करणी लेने पे, यहाँ पे लिखिए दोनों पक्षों का करणी लेने पर, ठीक है, करणी लेने पर। जब करणी लेने पे लिखेंगे आप तो देखिए अब लिखिए करणी में कितना लिखेंगे, पच्चीस है, यहाँ पे करणी में क्या हो जाएगा आपका, करणी में लंब का स्क्वायर होगा, लंब का स्क्वायर हो गया, ठीक है। अब देखो पच्चीस का वर्गमूल कितना होता है, पच्चीस का वर्गमूल पाँच होता है, यहाँ पे क्या हो जाएगा, लंब हो जाएगा, ठीक है। यानी लंब का मान कितना आया, लंब का मान आया पाँच। इस प्रकार से देखिए फ्रेंड आपका आधार हो गया बारह, कर्ण हो गया तेरह और लंब कितना आया आपका, पाँच आ गया। अब जो दो त्रिकोणमितीय अनुपात पूछ रहा है उसको बता दीजिए। यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे आपका कास बी दिया है, तो इसका मतलब जो आंसर आपको बताना है कास बी के अलावा क्या बताना है आपको, यहाँ पे साइन बी बताना है, साइन बी और आपको क्या बताना है, टेन बी। समझ में आया बात, ठीक है। ये तीन त्रिकोणमितीय अनुपात होता है जिसमें से एक दिया है आपको और दो पूछ रहे थे, दो में से आपका साइन बताना है, टेन बताना है। अब इसका फार्मूला आपको पता होना चाहिए। साइन बी का फार्मूला क्या होता है, लंब बटा के कर्ण। ये फार्मूला आपको कई बार बता चुके हैं जिससे आपको याद हो गया होगा, ठीक है। लंब बटा के कर्ण, लंब का मान कितना है आपका, लंब का मान आया है पाँच, देख लीजिए यहाँ पे लंब का मान पाँच है तो यहाँ पे पाँच रखिए। कर्ण का मान कितना है तेरह, तो यहाँ पे तेरह रख लीजिए और यही आपका क्या हो जाएगा, आंसर होगा, ठीक है, आंसर हो गया। इसी प्रकार टेन बी का फार्मूला होता है लंब बटा के आधार, लंब बटा के आधार। फ्रेंड्स यदि अभी तक आपको फार्मूला नहीं समझ में आया होगा और नहीं याद होगा तो part 1 इसका जरूर देखिएगा, जिसमें आपको बेसिक लेवल से एकदम सभी फार्मूलों को बताए हैं, ठीक है, जिससे आप उसको याद कर सकते हैं। जब तक फार्मूला याद नहीं रहेगा तब तक ये सवाल आप स्पष्ट रूप से लगा नहीं पाएंगे। यहाँ लंब का मान कितना है, पाँच है, तो पाँच कीजिए। आधार कितना है, आधार देखिए बारह है तो यहाँ पे बारह कर लीजिए और यही आपका क्या आ जाएगा, आंसर होगा, ठीक है। देख लीजिए ये आपका हो गया आठवां सवाल और इसका आंसर देखिए इस प्रकार से आपको लिखना है, ठीक है। अब चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। देखिए फ्रेंड्स यहाँ आपका नौ नंबर का सवाल है, कास थीटा बराबर दो बटा के पाँच। अब इस सवाल को लगाना है तो यहाँ पे देखिए लिखिएगा नौ नंबर, सभी सवाल आपको कंप्लीट हल कराएंगे फ्रेंड्स। देखिए कास क्या है यहाँ पे, कास थीटा बराबर कितना है, दो अपान पाँच, ठीक है। अब देखिए फ्रेंड्स इस सवाल को हल करना है। यहाँ कास थीटा का फार्मूला क्या होता है आप सभी का, कास थीटा का फार्मूला होता है आधार अपन क्या होता है, कर्ण होता है। यहाँ पर कास थीटा का मान कितना दिया है, दो बटा के पाँच, यहाँ पे लिखिए दो बटा के पाँच, यानी कि यहाँ से देखेंगे तो आधार कितना हुआ आपका, ठीक है, आधार आपका हुआ दो और कर्ण कितना हुआ आपका, कर्ण हुआ है आपका पाँच, यहाँ पर कर्ण हो जाएगा पाँच, ठीक है। अब इतना करने के बाद जब भी आपको त्रिकोणमितीय अनुपात ज्ञात करना है फ्रेंड्स, तो तीन भुजा पता होना चाहिए, जिसमें से दो भुजा पता है तो तीसरी भुजा पता करने के लिए हमेशा पाइथागोरस प्रमेय लगाते हैं। तो चलिए यहाँ पाइथागोरस प्रमेय लगा के हल करते हैं, ठीक है। यहाँ पर लिखेंगे पाइथागोरस प्रमेय से, पाइथागोरस प्रमेय से, ठीक है। देखिए पाइथागोरस प्रमेय में क्या है आपका, पाइथागोरस प्रमेय कर्ण का स्क्वायर बराबर आधार का स्क्वायर प्लस लंब का स्क्वायर हो गया। अब देखिए यहाँ कर्ण कितना है, पाँच है, तो यहाँ पे पाँच का स्क्वायर कर लीजिए, आधार दो है तो दो का स्क्वायर कर लीजिए, लंब का स्क्वायर, ठीक है। देखिए पाँच का स्क्वायर करेंगे तो कितना हो जाएगा, पचास पच्चीस, दो का स्क्वायर करेंगे कितना होगा, दो दुना के चार, यहाँ लंब का स्क्वायर कर लेंगे, यहाँ पच्चीस, चार को पक्षांतर करें तो माइनस चार होगा, बराबर यहाँ पे क्या हो जाएगा, लंब का स्क्वायर। पच्चीस में से चार घटाइए कितना बचेगा फ्रेंड्स, तो इक्कीस बचेगा, कितना बचेगा, इक्कीस बचेगा, ये हो जाएगा लंब का स्क्वायर। देखिए यहाँ से स्क्वायर हटाने के लिए क्या करेंगे, फिर दोनों पक्षों का करणी लेंगे, दोनों पक्षों का करणी लेने, इस तरह बार बार लिखना पड़ता है, ठीक है, लेने पर। और बोर्ड के एग्जाम में भी आपको जैसे बता रहे हैं फ्रेंड्स, इसी तरह आपको बोर्ड के एग्जाम में साफ सुथरा स्पष्ट रूप से लिखना है, ठीक है। देखिए इक्कीस करड़ी में हो जाएगा, या करड़ी में क्या हो जाएगा, लंब का स्क्वायर हो जाएगा, क्या होगा यहाँ पे लंब का स्क्वायर हो जाएगा। देखिए इक्कीस का वर्गमूल निकालेंगे तो आपका इसका नहीं निकल पाता है, तो करड़ी में इक्कीस ही होगा। और लंब देखिए यहाँ से लंब क्या हो जाएगा, करड़ी हट जाएगा, तो ये लंब का मान कितना होगा, करड़ी में इक्कीस हो गया। यहाँ पे आपका लंब का मान कितना आया, लंब का मान आया करड़ी में इक्कीस। अब देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे आपको एक अनुपात दिया है कास थीटा का, तो इसके अलावा आपको क्या ज्ञात करना पड़ेगा, साइन थीटा और टेन थीटा, ठीक है। यहाँ पे आपको ज्ञात जो करना है साइन थीटा ज्ञात करना है और इसके अलावा टेन थीटा ज्ञात करना है, ठीक है। चलिए अब ये जो दोनों मान ज्ञात करना है इसका पहले फार्मूला देखते हैं, ठीक है। साइन थीटा वाला फार्मूला होता है आपका लंब बटा के क्या होता है, लंब बटा के कर्ण होता है, लंब बटा कर्ण हो गया। फिर tan theta का फार्मूला आपका क्या होता है, पहले इसी को हल करते हैं। देखिए लंब का मान कितना है, करड़ी में इक्कीस, तो यहाँ पे लिखेंगे करड़ी में इक्कीस अपान कर्ण का मान कितना है पाँच, और यही क्या हो जाएगा आपका आंसर हो जाएगा। ठीक है, यही आंसर हो गया। ठीक, अब इसके बाद tan theta का फार्मूला होता है लंब बटा के आधार, लंब अपान आधार। ठीक है, यहाँ लंब का मान कितना है, लंब का मान है करड़ी में इक्कीस, तो इक्कीस लिखिए। आधार का मान कितना है दो, तो दो कर लीजिए, और यही क्या हो जाएगा आपका आंसर हो जाएगा। देखिए कितने सिंपल तरीका से आपका निकल जा रहा है। तो ये साइन थीटा और tan theta यही क्या हो जाएगा आपका आंसर हो जाएगा। ठीक है, अब चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। आपका दसवां नंबर का सवाल है कि साइन ए बराबर तीन बटा के चार। अब इस सवाल को आपको हल करना है। देखिए इस सवाल को कैसे हल करेंगे, पहले इस सवाल को लिख लेते हैं फिर इसके बाद हल करते हैं। देखिए यहाँ पर कितना लिखा है, साइन ए बराबर तीन बटा के चार, तो यहाँ पे लिखिए साइन ए बराबर तीन बटा के चार। ठीक है, अब देखिए इसको हल करना, कैसे हल करेंगे। पहले साइन ए का फार्मूला लिखिए। देखिए साइन ए का फार्मूला क्या हो जाएगा, लंब बटा के कर्ण। ठीक है, ये बार बार लिखने से फ्रेंड्स याद हो जाता है। देखिए जैसे हमको याद है, आप सभी भी इस फार्मूला को बार बार लिखेंगे तो याद हो जाएगा। देखिए साइन ए का मान कितना दिया है, तीन बटा के चार दिया है। यहाँ लंब का मान कितना हो जाएगा आपका, लंब का मान देखिए यहाँ पे लिख लेते हैं पहले, लंब का मान हो गया आपका, लंब का मान हुआ कितना तीन, तो तीन लिखिए। कर्ण का मान कितना हुआ आपका, तो कर्ण का मान हो गया आपका चार, तो चार लिख लीजिए। देखिए यहाँ पे भी आपका क्या है, लंब पता है, कर्ण पता है, लेकिन आपको आधार नहीं पता है। तो आप क्या करेंगे, आधार पता करने के लिए आपको पाइथागोरस प्रमेय लगाना पड़ेगा। तो यहाँ पे लगाइए पाइथा, लिखिए पाइथागोरस प्रमेय से, ठीक है, प्रमेय से, ठीक है, पाइथागोरस प्रमेय से, ठीक है। चलिए पाइथागोरस प्रमेय फार्मूला लिख लेते हैं। क्या फार्मूला है आपका, कर्ण का स्क्वायर आधार का स्क्वायर प्लस लंब का स्क्वायर हो गया। यहाँ भी देखिए फ्रेंड्स, कर्ण का मान कितना है, चार है, तो चार का स्क्वायर कर लीजिए। आधार पता करना है तो यहाँ पे आधार कर लीजिए आप, आधार का स्क्वायर। लंब कितना है, तीन है, तो तीन का स्क्वायर कर लीजिए। देखिए चार का स्क्वायर करेंगे, चार चौक को सोलह, यहाँ चार गुणे चार, यहाँ पे आधार का स्क्वायर कर लीजिएगा, तीन का स्क्वायर तितली के नौ। अब क्या कीजिए फ्रेंड्स, नौ को पक्षांतर साइड करेंगे तो माइनस नौ हो जाएगा, यहाँ पे हो जाएगा आधार का स्क्वायर। देखिए सोलह में से नौ घटाएंगे कितना होगा, सोलह में से नौ घटाएंगे तो आपका आएगा सात, आधार का स्क्वायर। ठीक, अब देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे स्क्वायर है, इस स्क्वायर को हटाने के लिए क्या करेंगे, फिर लिखेंगे वही कि दोनों पक्षों का दोनों पक्षों का करणी लेने पर, ये हर सवाल में इस तरह करना पड़ेगा, ठीक है, लेने पर। देखिए जैसे इसको लिखेंगे, अब क्या कीजिएगा कि यहाँ पे आप कड़ी बनाइएगा और कड़ी में कितना है, सात है तो सात कर लीजिएगा। यहाँ पे कड़ी में क्या है लिखेंगे आधार, तो आधार का स्क्वायर कर लीजिए। अब देखिए कड़ी सात का वर्गमूल तो निकलेगा नहीं, तो कड़ी में सात हो जाएगा। ये आधार के स्क्वायर का देखिए वर्गमूल आया तो ये कड़ी सिर्फ हट जाएगा तो कितना हो जाएगा, सिर्फ आधार हो जाएगा। और आधार का मान कितना आया, कड़ी में सात आ गया आपका। इस तरह इस सवाल को कर लीजिएगा। देखिए आपका लंब पता चल गया, कर्ण पता चल गया और आधार पता चल गया। अब यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स, आपका साइन ए दिया है तो दो त्रिकोणमितीय अनुपात ज्ञात करना है, तो साइन के अलावा क्या ज्ञात करना पड़ेगा, साइन के अलावा आपको ज्ञात करना पड़ेगा कास ज्ञात करना पड़ेगा। क्या ज्ञात करना पड़ेगा, कास ए, इसके अलावा टेन ए, ठीक है। इसलिए कि सवाल में कहा है कि आपको एक त्रिकोणमितीय अनुपात दिया है और दो त्रिकोणमितीय अनुपात ज्ञात करना है, ठीक है। समझ में आया सवाल, आपको समझ में आ गया स्टार्टिंग से ही। कास ए बराबर फार्मूला क्या होता है, आधार अपान क्या होता है, कर्ण, ठीक है। यहाँ पे आधार का मान कितना है, कड़ी में देखिए यहाँ पे आधार का मान देख लीजिए आप कितना दिया, आधार का मान कड़ी में सात है तो कड़ी में सात रखेंगे, अपान कर्ण का मान कितना है, चार और चार, यही क्या हो जाएगा आपका आंसर हो जाएगा, ठीक। अब देखिए टेन ए बराबर फार्मूला होता है लंब बटा के आधार होता है। लंब का मान कितना है आपका, तीन है तो तीन कर लीजिए। आधार का मान कितना है, कड़ी में सात है तो कड़ी में सात कर लीजिए, और यही क्या हो जाएगा आपका आंसर हो जाएगा, ठीक है। ये देखिए ये आपका दस नंबर का सवाल हल हो गया। अब चलिए अगले नंबर के सवाल को हल करते हैं। फ्रेंड्स आपका अगला सवाल जो है ग्यारह नंबर का है, ठीक है। दसवां लगा चुके हैं, अब देखिए ग्यारहवां, टेन सी बराबर कितना है, एक बटा के तीन। अब इसको हल करना है तो चलिए हल करके बताते हैं आपको। देखिए टेन सी बराबर, यहाँ पे सवाल पहले से लिखे हैं, यहाँ पे देखिए ग्यारहवां नंबर का जो सवाल है आपका कि टेन सी बराबर कितना दिया है, एक बटा के तीन, और इसको हल करना है। उसी प्रकार से हल होगा। देखिए कैसे हल होगा, टेन सी बराबर पर फार्मूला लिखिएगा आप, टेन सी फार्मूला क्या होता है टेन का, टेन का फार्मूला होता है लंब अपान क्या होता है, आधार होता है। लंब अपान आधार हुआ। लंब का मान कितना दिया है, एक बटा के, मतलब टेन का मान दिया है एक बटा के तीन। तो यहाँ से देखेंगे लंब का मान कितना हुआ आपका, तो लंब का मान हुआ आपका एक। आधार का मान कितना हुआ, जब आधार का मान देखेंगे तो आपका आधार का मान हुआ तीन, ठीक है। लंब भी पता चल गया, आधार पता चल गया, दो भुजा पता चला। आपको जब भी अनुपात ज्ञात करना है तो तीन भुजा पता होना चाहिए, लंब, आधार, कर्ण। यहाँ कर्ण नहीं पता है तो इसको पता करने के लिए आप फिर वही पाइथागोरस प्रमेय लगाएंगे। तो यहाँ लिखेंगे पाइथागोरस पाइथागोरस प्रमेय से। जब पाइथागोरस प्रमेय लिखेंगे तो पाइथागोरस प्रमेय फार्मूला क्या है तो आप सभी को तभी तक याद हो जाएगा, हो गया होगा। जब तक देखिए कर्ण का स्क्वायर, आधार का स्क्वायर प्लस लंब का स्क्वायर, ठीक। देखिए कर्ण कितना है पता करना है तो कर्ण का स्क्वायर रहने दीजिए, आधार कितना है तीन है तो तीन का स्क्वायर, लंब कितना है एक है ना तो एक का स्क्वायर कर लीजिए। यहाँ पे होगा कर्ण का स्क्वायर, तीन का स्क्वायर करेंगे तितली के नौ, एक का स्क्वायर करेंगे एक, यानी कि कर्ण का स्क्वायर बराबर क्या हो जाएगा नौ एक दस होगा, ठीक है। अब यहाँ से कर्ण स्क्वायर हटाने के लिए क्या करेंगे, दोनों पक्षों का पक्षों का करणी लेने पर, जब दोनों पक्षों का करणी लेंगे आप तो क्या हो जाएगा, देखिए करणी में कर्ण का स्क्वायर करणी में क्या हो जाएगा दस हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए जब स्क्वायर दिए हट जाएगा तो यहाँ क्या हो जाएगा, करणी हट जाएगा तो कर्ण हो जाएगा, और इस दस का वर्गमूल निकलेगा नहीं तो ये करणी में कितना हो जाएगा दस हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए यानी कि कर्ण आपको पता चल गया, यहाँ से देखिए लंब पता, आधार पता, कर्ण पता। अब आपको जो ज्ञात करना है यहाँ पर टेन सी का दिया है तो इसके अलावा दो और ज्ञात करना है, यानी कि आपको साइन ज्ञात करना है, साइन सी और कास सी, ठीक। अब देखिए चलिए इसको हल करते हैं, इसका फार्मूला पहले लिखते हैं। जब इसका फार्मूला लिखेंगे तो फार्मूला क्या होता है, साइन सी का लंब बटा के कर्ण होता है, लंब अपान कर्ण। लंब का मान कितना है एक है और कर्ण का मान कितना है करणी में दस है तो यहाँ पे लिख लेंगे करणी में दस, और यही क्या होगा आंसर हो जाएगा, ठीक। इसके अलावा कास सी है, क्या होता है फार्मूला, आधार अपान कर्ण होता है। आधार का मान कितना है आपका, आधार का मान तीन है, कर्ण का मान कितना है करणी में दस, यहाँ पे करणी में दस कर लीजिए और यही क्या हो जाएगा आपका आंसर हो जाएगा, ठीक। देखिए कितने सिंपल तरीका से सभी सवालों को यहाँ पे हल किया जा रहा है, ठीक है। अब चलिए अगले नंबर के सवालों को यहाँ पे देखा जाए। आपका अगला नंबर का सवाल है जो बारह नंबर ग्यारह नंबर का सवाल हल हो गया। बारह नंबर का सवाल क्या है, टेन, इसको पढ़ते हैं फाइव, टेन फाइव बराबर चालीस बटा के क्या है नौ है, ठीक है फ्रेंड्स। इस सवाल को कैसे हल करेंगे तो फ्रेंड्स देखिए ये इसका आंसर आप कमेंट बॉक्स में लिखिएगा, ठीक है। ये आपका होमवर्क के तौर पे रहेगा, इसका आंसर आप कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिएगा, ठीक है।
जितना सवाल पता है इसी के आधार पर ये वाला सवाल बारह नंबर का लगेगा। इसका आंसर क्या आएगा आप कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिए। चलिए अब तेरह नंबर के सवाल को हल करके बताते हैं कि तेरह नंबर का सवाल क्या पूछ रहा है और कैसे हल करना है। यहाँ पे देखिए, यदि साइन थीटा बराबर एक बटा के रूट में दो तो शेष पांच त्रिकोणमितीय अनुपात ज्ञात करना है। फ्रेंड्स आपको त्रिकोणमितीय अनुपात जो फार्मूला बता रहे थे तो उसमें छह त्रिकोणमितीय अनुपात बताए थे, उसमें से एक दिया है। अब आपको क्या करना है कि जो पांच गो त्रिकोणमितीय अनुपात बच रहा है उसका अनुपात आपको ज्ञात करना है। ठीक है, अब देखिए फ्रेंड्स इस सवाल को आप लगाएंगे कैसे। ठीक है, देखिए कैसे क्या करेंगे इसमें, ये तेरह नंबर का इस तरह तेरह नंबर है आपका। यहाँ पे क्या साइन थीटा का मान दिया तो यहाँ पे लिखिए साइन थीटा कितना है एक बटा के रूट में दो। और करना क्या है आपको, शेष पांच त्रिकोणमितीय अनुपात ज्ञात करना है। तो जैसे आपको ऊपर वाले जितने भी सवाल बताए हैं सात आठ नौ दस जैसे, उसी प्रकार ये भी लगेगा। देखिए कैसे लगेगा, पहले आप क्या कीजिए कि साइन थीटा लिखा है तो साइन थीटा बराबर पहले फार्मूला लिखिए। तो साइन थीटा का फार्मूला क्या होता है, इतना देर से बता रहा है आपको तो याद हो गया होगा, लंब बटा के कर्ण। साइन थीटा का मान कितना दिया, एक बटा के रूट में दो। ठीक है, चलिए यहाँ पे लिखते हैं, थोड़ा सा ऊपर कर लेते हैं जिससे आपको दिखाई दे। देख लीजिए यहाँ पे। अब देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे लंब का मान कितना हुआ आपका, तो लंब का मान हुआ आपका एक। कितना हुआ फ्रेंड्स, एक। कर्ण का मान कितना हुआ, कर्ण का मान हुआ आपका रूट में दो। ठीक है, अब देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे जब भी अनुपात ज्ञात करना है तीन भुजा पता होना चाहिए, जिसमें से आपको दो भुजा पता है, तीसरी भुजा पता करना पड़ेगा। तीसरी भुजा पता करने के लिए क्या करते हैं फ्रेंड्स, कमेंट बॉक्स में लिखिए आप। तो तीसरी भुजा यदि आपको पता करना है तो आपको हमेशा पाइथागोरस प्रमेय का प्रयोग करना पड़ेगा। पाइथागोरस, ठीक है, प्रमेय। जब पाइथागोरस प्रमेय लिखेंगे तो इसका फार्मूला भी लिखना पड़ेगा आपको। इसका फार्मूला लिखिए, देखिए फार्मूला लिखेंगे, कर्ण का स्क्वायर बराबर आधार का स्क्वायर लिखेंगे प्लस लंब का स्क्वायर लिख लेंगे। लिख लिए। अब देखिए इसका मान लिखिए, कर्ण का मान कितना दिया है, रूट में दो है तो रूट में दो कीजिए, यहाँ पे स्क्वायर कर लीजिए। ठीक है, आधार का मान पता करना है तो यहाँ पे आधार रहने दीजिए इसी तरह जैसे लिखा है। लंब कितना दिया, लंब का मान एक है तो एक का स्क्वायर कर लीजिए, हो गया। अब देखिए रूट दो का स्क्वायर करेंगे तो कितना होगा, रूट दो, रूट दो का स्क्वायर करेंगे तो इसका मान कितना होगा, रूट में दो हो जाएगा। ठीक है, स्क्वायर करेंगे, देखिए स्क्वायर करेंगे तो इसका खाली रूट हट जाता है ना, जब रूट हटेगा तो इसका मान हो जाएगा दो, यहाँ पे हो जाएगा आधार का स्क्वायर। एक का स्क्वायर करेंगे तो एक होगा, आप पक्षांतर कर लेंगे, देखिए दो होगा, एक को इधर लाएंगे तो माइनस एक हो जाएगा, बराबर क्या हो जाएगा, आधार का स्क्वायर कर लेंगे। ठीक, अब दो में से एक घटाएंगे कितना होगा, एक होगा, यहाँ पे क्या होगा, आधार का स्क्वायर होगा। स्क्वायर हटाने के लिए फ्रेंड्स क्या करेंगे, दोनों पक्षों का रूट लीजिए, या उसी को कर्ण ही कहते हैं ना, तो लिखेंगे दोनों पक्षों का दोनों पक्षों का करणी, ठीक है, लेने पर, ठीक है, जब दोनों पक्षों करणी लेने पर लिखेंगे तब क्या करेंगे, लिखिए इसको करणी में एक है तो यहाँ पे एक लिखिए, यहाँ पे करणी में क्या लिखेंगे, आधार का स्क्वायर कर लेंगे, ठीक। देखिए एक का वर्गमूल आप सभी को पता होगा, चाहे एक का स्क्वायर करेंगे तो एक होगा, एक का वर्गमूल निकालेंगे तभी भी इसका मान क्या होता है, एक होता है। आधार का स्क्वायर है, यहाँ से रूट हट जाएगा खाली, तो क्या हो जाएगा आपका आधार हो जाएगा। यानी कि यहाँ पे देखा जाए तो आपका आधार कितना आया, आधार हो गया आपका एक, लंब हो गया एक, कर्ण का मान हुआ रूट में दो। अब देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे क्या ज्ञात करना है आपको, यहाँ पे साइन थीटा का मान आपको दिया, दिया है, और जब साइन थीटा का दिया है तो आपको पाँच ज्ञात करना है। तो देखिए वो पाँच कौन कौन से हैं उसके नाम लिखते हैं। साइन दे दिया है ना, तो इसके अलावा लिखिए यहाँ पे कास, कास थीटा ज्ञात करना है। कास थीटा के अलावा क्या ज्ञात करना है आपको, टेन थीटा ज्ञात करना है। देखिए सभी लिखते हैं। टेन थीटा के अलावा क्या ज्ञात करेंगे आप, टेन थीटा के अलावा ज्ञात करेंगे आप सेक थीटा, सेक के बाद काट ज्ञात करेंगे, ठीक है। काट के अलावा क्या ज्ञात करेंगे आप, कोसेक ज्ञात कर लेंगे, ठीक है। यहाँ पर कर ले, लिख लेते हैं कोसेक थीटा। ये पांच ज्ञात करना। देखिए कितने हुए, एक ये हुआ, एक ये हुआ, एक ये हुआ और एक ये और ये पांच हुआ ना, यानी कि कुल मिला कितने हुए, छः। देखिए कैसे छः हुए, एक यहाँ पे है एक और पाँच ये, कुल मिला के हो गए छः। तो एक दिया है, पांच ज्ञात करना है। अब चलिए कास थीटा बराबर फार्मूला लिखते हैं। तो कास थीटा बराबर फार्मूला आपका होता है, आ, बस फार्मूला फ्रेंड्स आपको याद होना चाहिए। यदि फार्मूला याद है तो ये आप चुटकियों में सभी सवालों का लगाएंगे। आधार बटा क्या होता है, कर्ण होता है। यहाँ पे आधार का मान कितना आया, एक आया है तो एक लिखिए अपान। कर्ण का मान कितना है फ्रेंड्स, पहले यहाँ से देख लेते हैं। कर्ण का मान है आपका रूट में दो, तो यहाँ पे रूट में दो कर लीजिए और यही क्या हो जाएगा आपका आंसर हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए फ्रेंड्स टेन थीटा का लंब बटा क्या होता है फार्मूला, लंब अपा आधार होता है, ठीक है। लंब का मान कितना है, देखिए लंब का मान एक है तो यहाँ से करेंगे एक। आधार का मान कितना है एक, तो एक बटा के एक हो जाएगा और यही आंसर हो जाएगा आपका, ठीक। इसके बाद सेक थीटा का फार्मूला क्या होता है, तो सेक थीटा का बताया थे फ्रेंड्स ना कि कास थीटा का अपोजिट होता है। तो देखिए कास थीटा का आधार बटा कर्ण होता है, तो सेक का क्या हो जाएगा, कर्ण अपन आधार हो जाएगा, यानी कर्ण बटा के आधार हो जाएगा, ठीक है, कर्ण बटा के आधार हो गया, ठीक है। यहाँ से कर्ण का मान देखेंगे तो कर्ण का मान कितना है, रूट में दो है तो रूट में दो कर लीजिए। आधार का मान एक है तो एक कर लीजिए, ये आंसर हो जाएगा। काट थीटा जो होता है टेन का अपोजिट क्या होता है, काट बताए थे ना, तो टेन का फार्मूला है लंब बटा क्या आधार, तो काट का क्या हो जाएगा, आधार अपन लंब हो जाएगा। यहाँ पे लिखिए आधार अपान लंब होता है, उल्टा हो जाएगा ना। यहाँ पे आधार का मान कितना दिया है एक, और लंब का मान कितना दिया है, लंब का मान दिया है आपका एक, तो एक बटा के एक हो जाएगा। अब इस प्रकार से आया कोसेक थीटा, तो कोसेक थीटा किसका अपोजिट होता है, साइन का। तो साइन का फार्मूला जो है देखिए यहाँ पे एक बार दिखा देते हैं। साइन का फार्मूला है लंब बटा के कर्ण, तो कोसेक का फार्मूला क्या हो जाएगा, कर्ण अपान लंब हो जाएगा। अपोजिट कर देंगे ना तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, कर्ण अपान लंब हो जाएगा, ठीक है। यहाँ कर्ण का मान कितना है, रूट में दो है तो रूट में दो कर लीजिए, और लंब का मान एक है तो एक कर लीजिएगा, और यही आंसर हो जाएगा। देखिए पांचों त्रिकोणमितीय अनुपात कितने आसानी से ज्ञात कर लीजिए, एक दो तीन चार पाँच, पांचों ज्ञात कर लिए ना। तो चलिए अब अगले सवाल को हल करके बताते हैं। आपके सामने ये अगला नंबर का सवाल है। देखिए आपके सामने अगला नंबर का जो सवाल है चौदह नंबर का, तेरह नंबर का भी हल करके बताए हैं, उसी प्रकार चौदह नंबर का भी आपका हल होगा। देखिए यदि सेक थीटा बराबर रूट में कितना है फाइव, तो शेष पांच त्रिकोणमितीय अनुपात ज्ञात कीजिए। देखिए यहाँ पे सेक दे दिया, तो अब सेक को छुड़ा के आपको जो पांच शेष बच रहे हैं उसी को ज्ञात करना है। देखिए इस सवाल को कैसे आप हल करेंगे। देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे आपका जो चौदह नंबर का सवाल है पहले से लिखे हैं जिससे आपको यहाँ पे समझा सकें। अब देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे सेक थीटा बराबर कितना दिया है रूट में फाइव, तो यहाँ पे देखिए कि सेक थीटा बराबर फार्मूला क्या होता है, पहले फार्मूला देखिए तब इसको बताएंगे कैसे हल करेंगे। सेक थीटा बराबर फार्मूला होता है कर्ण अपान आधार, यानी कि किसका अपोजिट है ऐसे, कास का है ना, तो कर्ण अपान आधार कर लीजिए। बस फार्मूला फ्रेंड्स आपको जैसे समझाए उसे याद कीजिए। देखिए यहाँ पे सेक थीटा का मान कितना दिया है रूट में फाइव दिया है। देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे कर्ण अपन आधार है, यहाँ पे क्या करेंगे कि इसको भिन्न के रूप में बनाने के लिए यहाँ पे क्या करेंगे एक ले लेंगे, ठीक है, यानी रूट फाइव अपान वन कर लेंगे, ठीक है। यदि यहाँ पे चार रहता चार बटा के एक कर लेते, दो रहता दो बटा के एक कर लेते, यानी कि हर में यदि कुछ नहीं रहेगा तो वहाँ पे एक लेके आप अंश और हर बना लेंगे, ठीक है। समझ में आया यहाँ तक। अब देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे कर्ण का मान कितना हुआ आपका, कर्ण में पाँच है तो कर्ण में पाँच हो जाएगा। आधार कितना हुआ एक हुआ तो आधार में एक कर लेंगे, आधार में हो गया एक, इतना पता चल गया। अब फ्रेंड्स देखिए क्या करना है, आपको कर्ण पता है आधार पता है, आपको एक और भुजा ज्ञात करना है, उसके लिए पाइथागोरस प्रमेय लगाएंगे। तो यहाँ पे लिखेंगे पाइथागोरस प्रमेय, यहाँ पे क्या लिखेंगे पाइथागोरस प्रमेय, ठीक है, पाइथागोरस प्रमेय से पाइथागोरस प्रमेय लिख लिए। अब देखिए पाइथागोरस जो प्रमेय फार्मूला है क्या है आपका, आपका जो फार्मूला है कर्ण का स्क्वायर बराबर आधार का स्क्वायर, ठीक है, प्लस लंब का स्क्वायर। देखिए बार बार लिखिए फ्रेंड, जैसा हम लिख रहे हैं ना, थोड़ा सा आप मेहनत करेंगे तो सभी फार्मूला इसी वीडियो में आपको याद हो जाएगा। देखिए कर्ण का मान दिया है रूट में फाइव, यहाँ पे स्क्वायर है तो स्क्वायर कर लीजिए, बराबर आधार एक दिया है तो एक का स्क्वायर कर लीजिए, यहाँ पे क्या है लंब का स्क्वायर, ठीक। अब देखिए फ्रेंड रूट फाइव का स्क्वायर है तो यहाँ से जब स्क्वायर करड़ी पे जब स्क्वायर आता है तो सिर्फ ये करड़ी हट जाएगा, जो इसके अंदर मान होता है वही होता है, यानी पाँच है तो पाँच होगा, यानी कि कड़ी पाँच का स्क्वायर का मान कितना हो जाएगा, पाँच होगा, यानी खाली सिर्फ करड़ी हट जाता है, ठीक है। एक का स्क्वायर करेंगे तो एक होगा, यहाँ लंब का स्क्वायर हो जाएगा, ठीक है, लंब का स्क्वायर हो गया। देखिए यहाँ पे पाँच है, एक को पच्छान देंगे तो माइनस एक हो जाएगा, यहाँ पे बराबर क्या हो जाएगा, लंब का स्क्वायर हो जाएगा। पाँच में से एक घटाएंगे कितना होगा, पाँच में से एक घटाएंगे तो आपका चार होगा, और यहाँ पे होगा लंब का स्क्वायर। स्क्वायर यहाँ से हटाने के लिए क्या करेंगे, दोनों पक्षों का करड़ी लेंगे, दोनों पक्षों का करड़ी लेने पर, ठीक है, लेने पर। देखिए दोनों पक्षों करड़ी लेंगे, करड़ी में चार, करड़ी में क्या हो जाएगा, यहाँ लंब का स्क्वायर हो जाएगा। अब देखिए फ्रेंड्स चार का वर्गमूल कितना होता है, चार का वर्गमूल होता है दो, तो यहाँ पे दो कर लीजिए, बराबर क्या हो जाएगा, लंब का स्क्वायर है तो यहाँ सिर्फ करड़ी हटेगा तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, लंब, और लंब का मान कितना हुआ आपका दो, ठीक है। देखिए फ्रेंड्स यहाँ लंब का मान आपको पता चल गया कि लंब का मान हो गया आपका दो। अब देखिए फ्रेंड्स जो आपको मान ज्ञात करना है उसको चलिए लिखते हैं। सेक थीटा का मान दिया है ना, इसके अलावा पाँच ज्ञात करना है, जो पाँच ज्ञात करना है तो पहले लिखते हैं साइन थीटा, ठीक है। साइन थीटा के बाद लिखना है आपको कास थीटा, कास थीटा के बाद आपको किसके ज्ञात करना है, टेन थीटा, टेन थीटा के बाद किसका लिखेंगे, टेन के बाद काट लिख लीजिए। अब काट के बाद क्या लिखेंगे, कोसेक लिख लीजिए, कोसेक के बाद क्या लिखेंगे, ठीक है, एक दो तीन चार पाँच, पाँच को हो गया ना, एक दिया है पाँच यहाँ पे लिख लीजिए। अब चलिए लिखते हैं सभी को। यहाँ पे देखिए साइन थीटा बराबर फार्मूला क्या होता है, लंब बटा के कर्ण, लंब बटा के क्या हुआ आपका फार्मूला, कर्ण। लंब का मान दिया है दो, तो यहाँ पे दो कर लीजिए। कर्ण का मान दिया है रूट में फाइव, तो रूट में फाइव कर लीजिए, और यही क्या हो जाएगा आपका आंसर हो जाएगा, ठीक है। कास थीटा बराबर फार्मूला क्या होता है, कास थीटा बराबर फार्मूला होता है आधार अपान कर्ण होता है। आधार का मान दिया है एक, तो एक कर लीजिए। कर्ण का मान रूट में फाइव है तो रूट में फाइव कर लीजिए, और यही आंसर हो जाएगा, ठीक है। देखिए टेन थीटा बराबर फार्मूला क्या होता है, यहाँ पर देखिए टेन थीटा बराबर लंब बटा के आधार होता है। लंब का मान कितना है, दो है, आधार का मान कितना है, एक है, दो बटा के एक कर लीजिए। काट थीटा क्या होता है, इसका अपोजिट होता है, तो क्या हो जाएगा, आधार अपन लंब हो जाएगा, ठीक है, आधार अपन लंब, तो मान कितना हो जाएगा इसका, एक बटा के दो हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे कोसेक थीटा, कोसेक थीटा बराबर क्या होता है, लंब बटा कर्ण है तो इसका अपोजिट होगा तो कर्ण बटा के लंब हो जाएगा, ये क्या हो जाएगा, कर्ण अपन लंब हो जाएगा।
कितना मान हो, कर्ण का मान दिया रूट में फाइव तो रूट में फाइव कर लीजिए, लंब का मान दो है तो दो कर लीजिए, और यही क्या हो जाएगा आप सभी का ये आंसर हो जाएगा, ठीक है। देखिए कितना सिंपल तरीका से सभी अनुपात ज्ञात कर लिए, ठीक है। अब चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। देखिए फ्रेंड्स आपका पंद्रह नंबर का सवाल है, यदि कोसेक थीटा बराबर टू अपान रूट में थ्री तो शेष पांच त्रिकोणमिति अनुपात ज्ञात कीजिए। देखिए फ्रेंड्स जैसे तेरह नंबर बताए हैं आपको और चौदह नंबर का सवाल बताए हैं, उसी प्रकार आपका पंद्रह नंबर का सवाल लगेगा। चलिए इस सवाल को हल करके बताते हैं आपको। देखिए फ्रेंड्स आपके सामने जो पंद्रह नंबर का सवाल है यहाँ पे है, अब इसको हल करके आपको बताते हैं इसका कैसे, इसको कैसे हल करेंगे। देखिए कोसेक थीटा बराबर फार्मूला क्या होता है, बस फार्मूला पता रहेगा तो सभी सवालों का आप आसानी से हल कर लेंगे। क्या होता है इसका फार्मूला, कर्ण अपान लंब होता है, ठीक। देखिए कोसेक का मान कितना दिया है, दो बटा के रूट में थ्री है, यानी यहाँ से देखा जाए तो कर्ण का मान कितना आया आपका, कर्ण का मान हो गया दो और लंब का मान कितना हो गया आपका, लंब का मान है रूट में थ्री तो रूट में थ्री हो गया, ठीक। कर्ण और लंब हुआ। यहाँ से तीसरी भुजा ज्ञात करने के लिए आप क्या करेंगे, पाइथागोरस प्रमेय लगाएंगे। तो चलिए पाइथागोरस प्रमेय लगा के पहले इसको हल कर लेते हैं। देखिए यहाँ पे लिखेंगे पाइथागोरस प्रमेय से, पाइथागोरस, अभी तक आप सभी को फ्रेंड्स सभी फार्मूला याद हो गया होगा ना, इसलिए कि एक ही फार्मूला को बार बार लिखने से वो फार्मूला याद हो जाता है और ज़िंदगी में उस फार्मूले को कभी भूल नहीं सकते हैं, ठीक है। इसीलिए सभी लोग कहते हैं कि एक ही चीज़ को बार बार लिखना चाहिए, अच्छे से याद करना है तो, ठीक है। देखिए कर्ण का स्क्वायर बराबर आधार का स्क्वायर प्लस लंब का स्क्वायर हो गया। अब देखिए कर्ण का मान कितना है, दो है तो दो का स्क्वायर कर लीजिए बराबर आधार ज्ञात करना है तो आधार का स्क्वायर कर लीजिए, लंब कितना है, लंब रूट में थ्री है तो रूट में थ्री का स्क्वायर कर लीजिए। देखिए दो का स्क्वायर करेंगे दो दूना के चार, आधार का स्क्वायर रूट में थ्री का स्क्वायर करेंगे तो थ्री हो जाएगा, रूट हट जाएगा, चार तीन को पच्छांद कर ले, चार माइनस तीन, यहाँ पे हो जाएगा आधार का स्क्वायर, चार में से तीन घटाएंगे कितना होगा, एक होगा, और यहाँ पे हो जाएगा आधार का स्क्वायर। स्क्वायर हटाने के लिए लिखिए दोनों पक्षों का रूट लेने पर, दोनों पक्षों का करणी लेने पर, ठीक। अब देखिए कितना करणी में एक, यहाँ पे करणी में आधार का स्क्वायर हो गया, एक का वर्गमूल एक और आधार क्या हो जाएगा, रूट हट जाएगा तो आधार हो जाएगा, ठीक है। ये आपका आधार पता चल गया। अब इसके अलावा देखिए यहाँ पे कोसेक दिया है तो पांच ज्ञात करना है तो पहले पांचों का नाम लिख लेते हैं, फिर इसके बाद इसको हल कर लेते हैं। देखिए जब पांचों का नाम लिखेंगे तो यहाँ पे लिखिए पहले आप sine, sine theta, cos theta, tan theta, काट थीटा, फिर इसके बाद इधर लिख लीजिए सेक थीटा, ठीक है। यहाँ पे सभी पांचों का नाम लिख लिए। लिखने के बाद क्या करेंगे, साइन थीटा का फार्मूला लिखिए। साइन थीटा का जब फार्मूला लिखेंगे तो क्या हो जाएगा, लंब बटा के कर्ण होगा। लंब का मान दिया है आपका, देखिए रूट में तीन, तो रूट में तीन कर लीजिए, और कर्ण का मान दो है तो दो कर लीजिए, रूट में तीन बटा के दो हो जाएगा। कास थीटा वाला फार्मूला होता है आधार अपान कर्ण। आधार का मान एक आया है तो एक लिखिए, और कर्ण का मान दो है तो दो लिख लीजिए, एक बटा के दो हो जाएगा। टेन थीटा का मान क्या होता है, लंब बटा के आधार होता है, तो इसका क्या हो जाएगा, लंब का मान कितना है, लंब का मान एक है, आधार का मान कितना है, रूट में तीन है तो रूट में तीन कर लीजिए। काट थीटा क्या होता है, टेन का अपोजिट, तो इसका हो जाएगा आधार अपान, आधार अपान क्या हो जाएगा, आधार अपान लंब हो जाएगा। आधार का मान कितना है आपका, रूट में नहीं, आधार का मान एक है तो एक कर लीजिए, और लंब का मान कितना है, लंब का मान रूट तीन है तो रूट में तीन कर लीजिए। देखिए फ्रेंड्स थोड़ा सा यहाँ मिस्टेक हो गया है, यहाँ मान रखते हैं, लंब का मान कितना है, लंब का मान रूट में तीन है तो रूट में तीन कर लीजिए, थोड़ा सा यहाँ से मिस्टेक हो गया, ठीक है। लंब का मान कितना है, रूट में तीन है तो रूट में तीन कर लीजिए, और आधार का मान एक है तो एक कर लीजिए, ठीक है, यहाँ पे ये हो जाएगा। सेक थीटा बराबर फार्मूला क्या होता है, सेक थीटा जो होता है कास का उल्टा होता है, तो देखिए कास का फार्मूला ये है, इसका अपोजिट कर लीजिए तो कर्ण का इस कर्ण बटा के आधार हो जाएगा, ठीक है। कर्ण का मान कितना है, कर्ण का मान दो है तो दो कर लीजिए, और आधार का मान एक है तो एक कर लीजिए, ठीक है, और यही आंसर हो जाएगा, ठीक है। देखिए फ्रेंड्स आपका यहाँ तक कितना तक सवाल हुआ आपका, यहाँ पे बताते हैं आपको, यहाँ तक पंद्रह तक हो गया ना। अब आपका जो नेक्स्ट वीडियो कुछ समय के बाद अपलोड करेंगे, ठीक है, नेक्स्ट वीडियो जो होगा आपका, वीडियो जो अपलोड होगा आपका इसी समय होगा, ठीक है, जिस समय ये वीडियो अपलोड किया गया है ये आपका पार्ट टू था, ठीक है, पार्ट कौन सा था, टू था। आपका जो इसके आगे सवाल पंद्रह के आगे जो सवाल अपलोड करेंगे वो पार्ट थ्री होगा, आपको कुछ समय के बाद उसको भी अपलोड कर देंगे, उसको आप जरूर देख लीजिए। आप क्रम से यदि देखते हैं और इसका नोट्स बनाते रहते हैं फ्रेंड्स, तो आपको गारंटी देते हैं कि त्रिकोणमिति का सवाल हल करते समय आपको किसी प्रकार का कन्फ्यूज़न नहीं होगा, ठीक है फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और अधिक से अधिक अपने दोस्तों के पास इसको शेयर करें। Thanks for watching.